महिला टी-20 विश्कवब दो हजार चोबिस का अगास तीन अक्टूबर से होना है जिससे पहले सभी टीमें सीरीज खेल कर अपनी सयारियां कर रही है साउथ अफ्रिका महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम के बीश तीन मैचों की टी-20 सीरीज जारी है जिसमें पहले टी-20 मैच में साउथ अफ्रिका की टीम ने पाकिस्तान पर आसाने से जीत दर्श की मोलतान क्रिकेट इस्टूडियम में खेलने गए पहले टी-20 मैच में पाकिस्तान महिला टीम ने टॉस जीत कर पहले गिंद बाज़ी करने का फैसला किया पहले बैटिंग करते हुए साउथ अफ्रिका ने निर्धालित बीसोर में चार बिकित कोकर 132 रन बना है इसके जवाब में पाकिस्तान महिला टीम 122 रन नहीं बना सकी और यह मुकाबला साउथ अफ्रिका टीम ने 10 रन से जीत लिया जीत के साथ ही साउथ अफ्रिका ने तीन मैचों की टीट्वेंटी सिरीज में एक शुनी की बढ़त बना ली पाकिस्तान क्रिकेट टीम की हालत फिलहाल को सही नहीं चल रही है फिर चाहे बाद पुरुष टीम की हो या महिला टीम की हो और जगह सिर्फ उने हाथों में निराशा लग रही है हाली में पाकिस्तान महिला और साथ अफ्रिका महिला टीम के बीश पहला T20 मैच के लागया जिसमें साथ अफ्रिका की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए बीस ओर में चार विकेट पर 132 रन बनाया साथ अफ्रिका की टीम की तरफ से ओपनर टैजमीन ब्रिट्स ने सबसे ज़्यादा रन 56 की पारी के लिए उनकी पारी ने 500 के शामिल देए साथ अफ्रिका के जीत को लेकर आपका क्या कुछ कहना है हमें कॉमन बॉक्स में बताइएगा वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा